बरते खबरों में आगे देखें, सुप्रीम कोट से जमानत मिलने के बाहर दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विंद केज्रिवाल जेल से बाहर आ गए हैं, तो वहीं केज्रिवाल के जेल से बाहर निकलने पार बिहार में भी सियासी बहस तेज हो गई हैं दिल्ली शराग घुटाले से जुड़े CBI केस में मुख्यमंत्री अर्विंद केज्रिवाल को जेल से बाहर आए, केज्रिवाल का आम आदमी पार्टी के कारिकरताओं ने जोर दार स्वागत किया केज्रिवाल दिल्ली में जेल से बाहर निकले और सियासत दिल्ली से करीब 1000 किलोमीटर दूर बिहार में तेज हो गई केज्रिवाल के जमानत पर आर्जोडी नेता तेज्वी यादों ने खुशी जाहिर करते हुए बीजेपी पर विपक्ष के नेताओं को जूटे मुकदमे में फसाने का रोप लगाया तो दूसरी और बीजेपी नेता और विहार के डिप्टिस जियम विजए सिना ने कहा कि कोर्ट ने अर्विंद केज्रिवाल को जेल बेजा था और कोर्ट ने ही जमानत दी केज्रिवाल के जमानत पर जेडियू के राष्टिय प्रवक्ता राजियू रिंजन ने कहा कि जमानत न्याइक प्रकडिया का हिस्सा है इसमें कोई दोश मुक्त नहीं हो जाता अदालती फैसलों पर हमारी पार्टी प्रथिक्रिया नहीं देती है इस फैसले का सभी प्रकडियों को सम्मान करना चाहिए आपको बताएं कि शराग भोटाला मामले में केज्रिवाल को एडी ने 21 मार्च को गिरफतार किया था दस दिन की पूछता आज के बाद एक अपरेल को तिहार जेल भीजा गया बीच में उन्हें चुनाव प्रचार के लिए 21 दिन की अंतरिम जमानत मिली थी अब 177 दिन बाद सुप्रीम कोट ने अर्विंद केज्रिवाल को उन्हीं शर्तों के साल जमानत दी है जिन शर्तों के साथ एडी वाले केस में जमानत मिली थी पिरो रिपोर्ट न्यूस 18 अर्विंद केज्रिवाल को सुप्रीम कोट ने सशर्त जमानत दे दी है तो आप वो कौन-कौन सी आठ शर्ते हैं आईए वो भी जान लेते हैं पहला है मुख्यमंत्री कार्याले नहीं जा सकेंगे अर्विंद केज्रिवाल मतलब ये हुआ कि जब तक कोट का अगला कोई आदेश नहीं आता है तब तक जमानत पर रहने के बावजूद केज्रिवाल मुख्यमंत्री के कार्याले नहीं जाएंगे दूसरा किसी भी सरकारी फाइल पर वो साइन नहीं कर पाएंगी इसकी इजाज़त नहीं दी गई है मतलब जमारत मिली है लेकिन किसी भी सरकारी फाइल पर साइन करने का अधिकार उनको नहीं है तीसरा है किसी केस से जुड़ा हुआ कोई भी सारजनिक बयान वो नहीं दे सकते हैं यानि कि बयान के जर्ये माहल बनाने की इजादत भी उनको नहीं दी गई है कोई भी बयान वो सारजनिक तोर पर नहीं दे सकते हैं चौता है 10 लाख रुपे का बिल बॉइन ये उनको भरना होगा, ये शर्द थी उनके लिए, जिसको भरने के बाद ही केजरिवाल जो हैं वो जेल से बाहर आपाएं हैं इसके बाद पांचवा है, जाच में बाधा डालने की कोशिश वो नहीं करेंगे विरोधी अकसर इस तरी के आरोप लगाते हैं और यहीं वज़ा है कि कोट ने ये शर्ट रख दिया कि गवाहों को प्रभावित नहीं करेंगे केजरिवाल साथवा है, जरूरत पढ़ने पर ट्राइल कोट में पेश होंगे मतलब जब भी जरूरी होगा तो कोट में पेश होना पड़ेगा केजरिवाल को किसी भी तरह का बहाना नहीं चलेगा और आटवा है, जाच में सहीयो करेंगे अरविंद केजरिवाल झाल झाल झाल